आप सभी विद्यार्थियों के लिए आपके बोर्ड परीक्षा की ढेर सारी हार्दिक शुभकामनाएं। आपका परीक्षा अच्छे से हो, ऐसी हमारी मंगल कामना है। जी हाँ बच्चों, आपके एग्जाम के लिए मैं थोड़ी सी मदद करना चाहता हूँ एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक का, जिसका नाम है रस। जितने इम्पॉर्टेंट रस आपके जो हैं बोर्ड एग्जाम में इसके पहले कई बार पूछे हैं, वो इस वीडियो के माध्यम से आपके जो हैं बताए जाएंगे और एक एक रस जो है एकदम क्लियर करा दिया जाएगा बच्चों। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। यूपी बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए class 12 हिंदी में जो है हमारा आज का टॉपिक है रस। रस में जो है सबसे पहले हम बात करेंगे श्रृंगार रस की। तो ध्यान दीजिए, श्रृंगार रस की अब हम यहाँ पर बात करते हैं। रति नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव से संयोग होता है तो वह श्रृंगार रूप का धारण, श्रृंगार रस का रूप धारण कर लेता है। ध्यान से समझो बच्चों, रति नामक स्थायी भाव का, कौन सा? रति नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव से संयोग होता है तो वह श्रृंगार रस का रूप धारण कर लेता है। बच्चों, इस रस के दो भेद होते हैं। जो श्रृंगार रस है उसके दो भेद होते हैं, एक संयोग श्रृंगार और एक वियोग श्रृंगार। संयोग श्रृंगार में मिलन की बात किया जाएगा और वियोग श्रृंगार में विरह की बात किया जाएगा। मिलन मतलब मिलने की बात किया जाएगा, विरह मतलब अलग होने की बात किया जाएगा। तो बच्चों अब बात कर लेते हैं संयोग श्रृंगार की। तो अब हमारा संयोग श्रृंगार हेडिंग है, जब नायक और नायिका के मिलन का वर्णन होता है तो वहां संयोग श्रृंगार होता है। जब नायक और नायिका के मिलन का वर्णन होता है तो वहां संयोग श्रृंगार होता है। बच्चों यहाँ पर एक जो है बहुत ही मतलब कि आ, अच्छा सा उदाहरण जो है संयोग श्रृंगार पर दिया गया है। कौन हो तुम बसंत के दूत, विरस पतझड़ के अति सुकुमार, घन तिमिर के चपला की रेख, घन तिमिर में चपला की रेख, तपन में शीतल मंद बयार। तो ये आपके संयोग श्रृंगार का क्या है, एक उदाहरण है। आप इसको जो है क्लियर कर लीजिए। वियोग श्रृंगार की बात करें बच्चों तो यहाँ पर अलग होने की बात करेंगे, विरह होने की बात करेंगे। जब नायक एवं नायिका के विरह का वर्णन होता है, जब नायक एवं नायिका के विरह का वर्णन होता है तो वहां वियोग श्रृंगार होता है। बच्चों ये वाला जो यहाँ पर उदाहरण दिया गया है, ये आपके जो है मतलब कि class 12 के ही हिंदी पद्यांश में जो पवन दूतिका है उसी से लिया गया, वहीं पर विरह कथा का वर्णन किया गया है। ठीक, इसमें लिखा है ना, मेरे प्यारे नौ जलद से कंज से नेत्र वाले, यानी मेरे प्यारे श्री कृष्ण नए बाद नए बादल के समान रूप वाले और कंज यानी कमल के समान नेत्र वाले, जाके आए ना मधुबन से, मतलब आप जब से मथुरा गए हैं वहाँ से नहीं आए, और ना भेजा संदेशा, और कोई संदेशा भी नहीं भेजा। मैं रो रो के प्रिय बृहर से बावली हो रही हूँ, यानी मैं रो रे कर आपके जो है प्रेम विरह में जो है बावली हो रही हूँ, पागल हो रही हूँ। जाके मेरी सब दुख कथा श्याम को तू सुना दे। ये पवन दूतिका से जो है राधा बोल रही है। तो यहाँ विरह व्यथा का वर्णन हो रहा है, इसलिए यहाँ वियोग श्रृंगार है और यहाँ पर जो है संयोग श्रृंगार है। तो आप चाहें तो ये पहले श्रृंगार रस का इतना स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर संयोग श्रृंगार का ले लीजिए, फिर यहाँ वियोग श्रृंगार का ले लीजिए। अब बच्चों हम नेक्स्ट जो है रस पर चलेंगे और नेक्स्ट रस जो बहुत बार पूछा गया है वह है आपका वीर रस। कौन सा रस है? वीर रस। तो वीर रस में उत्साह की बात आएगी। जब उत्साह नामक स्थायी भाव, उत्साह नामक स्थायी भाव विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव से संयोग करता है। उत्साह नामक स्थायी भाव विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव से संयोग करता है, तब वीर रस की उत्पत्ति होती है। उदाहरण के लिए साजी चतुरंग सैन अंगमय उमंगधारी, सरजा शिवाजी जंग जीनत <clears throat> चलत हैं, भूषण भनत नाद वृद्ध ना, नगारन के, नदी नद नदी नद मद गैबरन के रलत हैं। यानी यहाँ शिवाजी युद्ध के मैदान में जो है सैनिकों में उत्साह भर रहे हैं, तो यहाँ पर वीर रस की जो है इसमें वीर रस है। ठीक। <clears throat> नंबर नेक्स्ट हमारा है करुण रस। करुण रस की परिभाषा है जब शोक नामक स्थायी भाव विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से संयोग करता है। शोक नामक स्थायी भाव विभाव, जो शोक नामक स्थायी भाव जो है वो विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से संयोग करता है, तब करुण रस की उत्पत्ति होती है। उदाहरण देखिए, क्यों छलक रहा दुख मेरा उषा की मृदु पलकों में, हाँ उल्लस रहा सुख मेरा संध्या की घन अलकों में। तो यहाँ पर दुख की बात कर रहा है, इसलिए इसमें कौन सा रस होगा? करुण रस होगा बच्चों। नंबर नेक्स्ट हमारा है हास्य रस। हास्य रस की बात करते हैं तो जब हास नामक स्थायी भाव, हास नामक स्थायी भाव विभाव, अनुभाव तथा संचारी भाव से संयोग करता है, तब वहां पर कौन से रस की उत्पत्ति होती है? हास रस की उत्पत्ति होती है। कौन से रस की? हास रस की उत्पत्ति होती है बच्चों। उदाहरण, नाना वाहन नाना भेषा, विहस शिव समाज निज देखा, को मुखहीन विपुल मुख काहू, बिन पद कर कोहू बहु पद बाहू। यहाँ शंकर जी के बारात में जो है अलग-अलग वेशभूषा के लोग जो है बारात में जा रहे हैं, जिनको देखकर जो है काफ़ी लोग यहाँ पर जो सखियाँ हैं जिनसे शिव का विवाह हो रहा है वो काफ़ी मुस्कुरा रही हैं, काफ़ी हंस रही हैं। तो इसलिए यहाँ पर कौन सा आपका जो है रस होगा, यहाँ पर आपका हास्य रस होगा। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ऐसे और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।